हेलो गाइज इस हसल किसे आप लोग पहली गार में अपनी वाइस में वीडियो रिकार्ड कर रहा हूं क्योंकि बात ही कुछ रही है काफी सारे हमारे गेमर भाई है जिनको स्टीम पर गेम पच्छेस करने में प्रॉब्लम हो रही है और अब सभी को पता है कि स्टीम पर उनका सामर सेल चल रहा है काफी सारे गेमस है जो काफी डिस्काउंट्र पर מिल हूए है तो कुछ दिनों पहले मैं भी game purchase कर रहा था बट मैं भी same problem face कर रहा था तो मैंने काफी वीडियोज देखे YouTube पर बट कोई solution नहीं मिल रहा था एंड उन वीडियोज की comments में हर कोई परिशान था इस error को लेकर फिर मैंने 2-3 ways try किये उनमें से एक काम कर गया तो मैंने उन वीडियोज की comment में जा कर वो solution बताना चाहा बट मेरे comments डिलिट कर दिये गए उन वीडियोज के owners ने पता नहीं Indian gaming community में क्या चल रहा है खेड चलिए देखते हैं कैसे आप भी buy कर सकते हैं कोई भी game को steam पर उसके लिए आपको सबसे पहले डाउनलोड करना होगा Brave browser जो कि एक free and popular browser है काफी लोगों को ये browser अल्रेडी पता होगा आपको बस ये browser डाउनलोड करना है अपना steam account लॉग इन करना है और उसके बाद आप कोई भी game डाउनलोड कर सकते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं मुझे purchase करना है GTA 5 सो मैंने उसे अपने card में add कर दिया है then click on purchase for myself उसके बाद payment method में आप अपना payment method चूज करते हो मैंने चूज किया है debit card क्योंकि मेरे बास debit card then click on continue then check कर लेना एक बार and then click on I agree उसके बाद billing information आपको feel करना होगा उसके बाद verify mobile number आपको एक OTP आएगा जिसे आपको यहाप प्लेस करना है इस प्रोसेस में तोड़ा टाइम लग सकता है so be patient then आपको card type select करने मिलेगा इसमें आप जो भी आपका card type उगा को select करना आपका card number and other details फेल करके submit पर click कर दीजिए उसके बाद आपके register number पर एक OTP जाएगा जो कि usually हर online payment में होता है उस OTP को आपको यहाप प्लेस करके make payment पर click करना है उसके बाद आपका purchase successfully हो जाएगा Steam पर इसे reflect होने में थोड़ा time लग सकता है जैसी कि आप देख सकते हैं मुझे एक mail आ गया है SBI के throw क्योंकि मेरा SBI का debit करता कि आपका purchase जो है 942 रुपीज का हुआ है अब हम आ गये हैं Steam पर ठीक है अब हम जाएंगे हमारे library में देखने के लिए कि हमारा game यहाँ पर आ चुका है या नहीं So दोस्तों देखो मेरा game जो है वो add हो गया है Steam पर अब यहाँ से मैं download उसे कर सकता हूँ आप भी इसी तरह यही method यूज करके कोई भी game कभी भी download कर सकते हो जैसे कि आप जानते हो 13 को अपना Steam का last date है summer sale का तो अपने दोस्तों के साथ share करो इस वीडियो को और जो भी game आपको अच्छा लगता है आप download कीचे और उसका मजा उठाइए प्लीज शेर इस वीडियो और प्लीज सपोर्ट मै चैनल थैंक यू सो मुच बाइस